MOVIE की शुरुआत में हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो अपने दोस्त को कॉल कर रहा होता है, पर वैसे ही हमें देखने को मिलता है कि उसका दोस्त मरा है और उसके पीछे कोई खड़ा है। उसके बाद वो एक पुलिस वाले को गिरा देख उसके पास जाता है जहां वो घायल रहता है। तभी वो उसे हॉस्पिटल ले जाता है। तभी सीन शिफ्ट होता है और 1978 हैलोवीन की नाइट का सीन दिखाया जाता है, जहां हॉकिंस नाम का पुलिस वाला एक मास्क पहने आदमी के पीछा कर रहा होता है और वो लोग उसे माइकल बुलाते हैं या बुगी मैन। तभी उस पुलिस वाले के और साथी आ जाते हैं उसके बैकअप के लिए, पर जब तक वो भाग चुका होता है तभी वो लोग दो ग्रुप में बढ़ जाते हैं और उसे ढूंढते हैं। तभी कुछ बच्चों को दिखाया जाता है जहां वो लोग lonnie नाम के लड़के को छेड़ रहे होते हैं कैंडी के लिए, और तभी पुलिस आती है और उन सबको अपने घर जाने के लिए कहती है क्योंकि उसी मास्क वाले ने तीन बच्चों को मार डाला है। तभी सब बच्चे अपने घर के लिए निकल जाते हैं। वैसे ही जब lonnie जा रहा होता है अपने घर तभी वो गिर जाता है और माइकल उसे दिखता है और वो चिल्लाने लगता है। वैसे ही पुलिस आके उसे पूछती है तो lonnie कहता है अभी मैंने बुगी मैन को देखा और वहां से भाग जाता है। तभी उन पुलिस वाले को माइकल का घर सामने में दिखता है और वो अंदर जाते हैं। तभी एक पुलिस ऑफिसर के पास माइकल आके उसे मारने लगता है और जो दूसरा ऑफिसर हॉकिंस रहता है वो आवाज सुनकर वहां आता है और जब उसे मारने की कोशिश करता है तभी वो गोली उसके साथी को लग जाती है और जो माइकल रहता है वो वहां से चल देता है और ऑफिसर हॉकिंस अपने साथी से बात करने लगता है और जब जाके देखता है तो वहां माइकल खड़ा रहता है और बहुत सारे पुलिस वाले उस पर गन ताने खड़े रहते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर करंट टाइम हैलोवीन नाइट का सीन दिखाया जाता है जहां सब लोग एक बार में पार्टी कर रहे होते हैं। तभी tommy नाम का आदमी आके अपने पुराने समय के बारे में बताता है कैसे 1978 में एक माइकल नाम का आदमी ने इस सिटी में आतंक मचा रखा था। तभी अचानक से हमें दिखाया जाता है कि तीन लेडी एक ट्रक में हॉस्पिटल जा रही होती है। एक एक का नाम laurie रहता है जो घायल रहती है और जो लेफ्ट साइड में बैठी रहती है उसका नाम karen रहता है और जो राइट साइड में रहती है allyson उसकी ग्रैंड डॉटर रहती है। तभी वो फायर फाइटर की ट्रक जाता है, कह रहे होते हैं कि मत जाओ जलने दो उसे। तभी फायर फाइटर को एक घर में फायर को कंट्रोल करते दिखाया जाता है जहां एक फाइटर नीचे गिर जाता है। तभी एक शटर खुलता है और उसमें से निकलता है वही पुराना वाला बुगी मैन जिसे माइकल कहते हैं और वो वहां सारे फायर फाइटर को मारते हुए बाहर आता है और वहां बाहर खड़े सभी फायर फाइटर को मारता है। उसके बाद karen को अपनी माँ और बेटी के साथ हॉस्पिटल पहुंचते हुए दिखाया जाता है और ऑपरेशन होते हुए जहां karen और allyson एक दूसरे के साथ बैठे बात कर रहे होते हैं। तभी एक बूढ़े कपल को दिखाया जाता है जहां वो अपने ड्रोन के साथ खेल रहे होते हैं। तभी अचानक से उन्हें माइकल दिखता है। तभी वो डोर बंद करते हैं पर वो उन्हें मार डालता है अंदर घर में आके। तभी फिर से बाहर का सीन शिफ्ट होता है जहां लोग अपना हैलोवीन मना रहे होते हैं। तभी cameron अपने डैड lonnie को कॉल करता है जहां एम्बुलेंस ऑफिसर हॉकिंस को लेके जा रही होती है।
तभी बहुत सारे पुलिस और एजेंट को उस फायर फाइटर वाले प्लेस पे दिखाया जाता है, जहां वो देख रहे होते हैं कि सारे फायर फाइटर मरे पड़े हैं और फिर क्लब में ये न्यूज़ देख उन्हें 1978 वाला टाइम याद आता है। तभी एक कपल अपने घर के लिए निकलता है, पर जो हस्बैंड रहता है वो कहता है वो अपना कुछ सामान भूल गया है और वो लेने चला जाता है, जहां दूसरी ओर उसकी वाइफ अपने गाड़ी में जाकर बैठती है। वैसे ही वो देखती है कि कोई उसके बैक सीट में है, तभी वो चिल्लाते हुए बाहर आती है और अपने हस्बैंड को ये बात बताती है और भागकर अंदर जाके सबको बोलती है उसके हेल्प करने के लिए। तभी tommy नाम का आदमी वहां पर बेसबॉल वाला बैट लेकर निकलता है और दूसरे आदमी भी रहते हैं उसके पीछे, जहां वो लोग उसके गाड़ी की ओर बढ़ते हैं, पर जो अंदर गाड़ी में रहता है वो उस गाड़ी को स्टार्ट कर वहां से भागता है और जस्ट आगे जाके एक ट्रांसफार्मर से टकरा जाता है। और जब वो सब वहां जाके देखते हैं तो उस गाड़ी में कोई नहीं रहता है और तभी दूसरी ओर एक आदमी जो घायल रहता है वो एक कोने से छुपकर देख रहा होता है और वहां से चला जाता है। तभी सीन शिफ्ट होता है और दो भाइयों को दिखाया जाता है, बिग और लिटिल जॉन। उन्हें डोर बेल बजाने पर जब वो बाहर ट्रीट देने के लिए जब डोर खोलते हैं तभी एक बच्ची कहती है कि उसकी बहन गिर के चोटिल हो गई है। तभी जब वो देखने जाते हैं तो वैसे ही उनकी डोर बंद हो जाती है और ये कहते हैं कि लगता है कि कोई हमारे घर में घुसा है। तभी एक बच्चा निकलता है उसके सारे कैंडी लेके और ये उन बच्चों का प्लान रहता है। उसके बाद वो उन बच्चों को माइकल की कहानी सुनाकर डरा देता है और वहां से भगा देता है। तभी allyson को दिखाया जाता है, वो हॉकिंस को आते हुए देखती है और फिर अपने बॉयफ्रेंड से मिलती है। ये वही रहता है cameron जिसने हॉकिंस को बचाया है। उसके बाद उन्हें ऑफिसर से पता चलता है कि माइकल अभी भी जिंदा है, उसने ही मारा है उसे। उसके बाद karen को अपनी माँ का ध्यान रखते हुए दिखाया जाता है, जहां दूसरी ओर lonnie को ही पता चलता है माइकल के बारे में और तभी उसे बाहर tommy मिल जाता है, जहां वो laurie के बारे में बताता है और तभी tommy भी lonnie को बताता है कि 11 लोग मरे पाए गए हैं और lonnie को कहता है उसका साथ देने के लिए माइकल को ढूंढकर मारने के लिए। तभी lonnie अपना गन दिखाता है और फिर cameron, allyson, वो कपल और दूसरे भी सब आ जाते हैं और अपने अपने वेपन लेके निकलते हैं और रास्ते में लोगों को बताते चलते हैं कि वो अपने घर जाएं और घर में ही रहें। तभी लिंडसी देखती है कि कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं, तभी वहां जाती है और पता चलता है कि वो हैलोवीन में मिले कैंडी को एंजॉय कर रहे हैं और जब उन्हें कहती है कि एक मास्क वाला आदमी घूम रहा है, उन्हें अपने घर चले जाना चाहिए, तभी वो कहती है हाँ वो उस ट्री के पीछे छुपा है और मेरा एक दोस्त उसके पास गया है। तभी वो और लिंडसी देखते हैं माइकल वहीं खड़ा है और उसके हाथ में खून लगे नाइफ और उसके दोस्त का मास्क रहता है। तभी वो उन्हें भागने को कहती और वैसे ही जो साथी लिंडसी के वहीं गाड़ी में बैठे रहते हैं उनकी नजर माइकल पे पड़ती है, जहां वो उनके गाड़ी पे ऊपर चढ़कर मारियोन जो आगे बैठी है उस पर अटैक करता है और सबको मार डालता है। तभी लिंडसी एक कैंडी वाले बैग में कुछ ईंटें भरकर उसे मारती पर उसे उतना कुछ फर्क नहीं पड़ता है और फिर वो लिंडसी को मारने के लिए उसके पीछे जाता है और काफी दूर तक उसका पीछा करता है, पर वो उसे नहीं मार पाता क्योंकि वो एक गड्ढे में छुपी होती है। उसके बाद laurie को होश में आते हुए दिखाया जाता है जहां karen उसके साथ होती है और जब वो allyson के बारे में पूछती है तो karen कहती है कि वो बाहर है। उसके बाद tommy अपने साथियों के साथ पहुंचता है जहां लिंडसी के साथ मरे पड़े रहते हैं। वो उसकी तलाश में जाता है और उसे ढूंढ लेता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां कोई ना कोई जख्मी होकर आ रहा होता है और अपने साथी को ढूंढ रहा होता है। तभी tommy लिंडसी को लेके वहां आता है और जब karen से उसे पता चलता है कि माइकल यहाँ आ रहा है और तभी वो सबको एक साथ करता है उसे मारने के लिए और सभी उसकी बात सुनते हुए एक साथ हो भी जाते हैं और उसमें कुछ पुलिस वाले भी रहते हैं जिन्होंने अपने किसी को खोया होता है माइकल के चलते। और फिर tommy laurie के पास जाता है और उसे बताता है कि माइकल अभी भी जिंदा है और फिर वो karen से पूछती है और अपने बेड से उठने लगती है। तभी karen उसे समझा के शांत करती है। उसके बाद जॉन ब्रदर्स को दिखाया जाता है जहां वो अपना हैलोवीन टीवी देख के मना रहे होते हैं। तभी डोर पिटने की आवाज आती है और जब लिटिल जॉन देखता है तो वहाँ कोई नहीं रहता है। उसके बाद बिग जॉन एक गोल्फ स्टिक लेके जाता है और जब वापस आता है तभी लिटिल जॉन को पिछले गेट पे एक ब्लड लगा हाथ का मार्क देख के बिग जॉन को बुलाता है और उसके बाद बिग जॉन ऊपर की ओर जाता है नाइफ लेके और उसके पीछे लिटिल जॉन भी जाता है। तभी एक रूम में बिग जॉन और माइकल की मुलाकात होती है और माइकल उसे मार देता है और लिटिल जॉन जब वहां आता है तो देखता है कि बिग जॉन मरा पड़ा है और माइकल विंडो के पास खड़ा है। तभी हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां अफरा तफरी मचा होता है। तभी एक आदमी अंदर आता है, वो हेल्प के लिए बोल रहा होता है। उतने में ही सबको लगता है कि ये माइकल है और उसके पीछे सब भागने लगते हैं और वो आदमी डर कर वो ऊपर की ओर भागता है। तभी karen को दिखाया जाता है जहां वो उस आदमी को बुलाती है और कहती है कि सब तुम्हें मारने आ रहे हैं और कहती है कि वो उसे कुछ नहीं होने देगी और उसे एक कॉरिडोर में रखकर वहां के गेट बंद कर देती है। और दूसरी ओर भीड़ वहां आ रही होती है उस आदमी को मारने के लिए। तभी वो भीड़ देखकर डर जाता है और एक विंडो से कूदकर अपने आप को मार लेता है। उसके बाद tommy को नीचे आते हुए दिखाया जाता है और वो एक बूढ़ा पुलिस वाला से पूछता है कंफर्म करने के लिए कि ये माइकल है। तभी वो कहता है कि ये माइकल नहीं है। तभी karen आती है वहां और वो उसके पीछे चल पड़ता है और कहता है कि तुम सही थी, ये माइकल नहीं। और फिर वो गाड़ी के लिए बोलती है तो tommy कहता है कि उसके पास गाड़ी है। और तभी lonnie अपने बेटे और allyson के साथ आता है जहां वो उस घर में जाने की बात करता है क्योंकि माइकल हर मर्डर के बाद आता है वहां। तभी वो अपने गाड़ी में से उतर कर जाता है उस घर में और cameron और allyson देख रहे होते हैं। तभी एक आवाज आने पर गन लेके जाता है, जहां allyson भी उसके साथ जाती है और वो दोनों घर में इंटर होते हैं और धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं और एक रूम में जब इंटर होते हैं तो देखते हैं कि दोनों जॉन ब्रदर्स मरे पड़े हैं। तभी cameron हिम्मत कर आगे बढ़ता है और allyson जॉन ब्रदर के पास जाती है। तभी cameron के हाथ पे ब्लड गिरने के कारण जब वो ऊपर देखता है तो वहाँ lonnie मरा हुआ होता है। तभी माइकल अचानक से आके cameron को नाइफ से मारता है। तभी allyson भी आती है गन लेके मारने के लिए, पर वो उस गन को छीन के फेंक देता है। पर allyson उस नाइफ से मारती है पर मानो उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तभी माइकल उसे पकड़ कर नीचे फेंकता है और allyson की एक टांग टूट जाती है। तभी cameron नाइफ से उसे मारने जाता है तो वो उसे पकड़ कर मार देता है। तभी allyson चिल्लाती है और कहती है अगर दम है तो मुझे आके मारो। और माइकल आता है उसे मारने और जब allyson उस पे वार करती है तो वो उसे पकड़ लेता है और तभी उससे मारने वाला रहता है और वो नाइफ धीरे धीरे लेके उसके पास जा रहा होता है। तभी अचानक से karen आती है और पीछे से माइकल को मारती है और जब माइकल गिर पड़ता है तभी वो उसका मास्क निकालती है और तभी वो फिर से उठकर खड़ा होता है। तभी वो उसे भड़काती है ये कह के कि अगर हिम्मत है तो ये मास्क मुझसे ले लो और वहां से भागने लगती है और माइकल भी उसके पीछे जाता है। तभी वो देखता है कि उसका मास्क वहीं पड़ा है और जब वो जाके उठाता है तो वैसे ही बहुत सारी गाड़ियां की लाइट ऑन होती हैं और बहुत सारे लोग वहां खड़े रहते हैं और फिर माइकल अपना मास्क पहनता है और उस पर अटैक करने जाता है। तभी सब उसे बारी बारी से मार रहे होते हैं और ये देख karen भी खुश हो रही होती है और जब सबको लगता है कि वो मर गया तभी सब रिलैक्स हो जाते हैं। उसके बाद karen को allyson के साथ दिखाया जाता है जहां पुलिस भी रहती है। तभी हमें देखने को मिलता है माइकल अचानक से उठता है और वहां खड़े सब आदमी को मारने लगता है जिसमें tommy भी रहता है। तभी karen को अपनी बेटी के पास से उठकर घर के आगे खड़े होते हुए दिखाया जाता है जहां उसकी नजर ऊपर विंडो पे पड़ती है तो उसे लगता है कि कोई है और वो अंदर जाती है और उस रूम में विंडो के पास खड़ी होती है जहां अचानक से माइकल आ जाता है और karen को लगातार नाइफ से मार रहा होता है और जब वो मर जाती है तब वो अपने आप को विंडो में देख खड़ा रहता है और MOVIE का the end हो जाता है।